अधिली और मरोल में नाले के चोड़ी करन के बद ले चर्च के जमीन खाली कराने का नोटीस देने वाली BMC के खिलाफ जंक शुड़ हो गई है सेव और लेंट कमीटी और दबॉंबे कैथलिक सभा नामक संसा ने चर्च के जगह खाली करने के इस नोटीस को रद करने की मांग की है BMC के इस कलम के खिलाफ सानिय लोगों और दोनों संसाओं ने एक डिसंबर को डहानुकर वाडी में विर ज्रेली आई जित की है के प्रवक्ता डॉल्फी डिसुजा ने प्रेस कॉनफरेस में बताया कि कांदी उली में ओर लेडी और संसंब चर्च और सेंट जॉसिफ हाई स्कूल मैदान के पास सही पोईसन नदी गुजरती है इसी ने बिम्स्टोवर्ट प्रोजेक्ट की वजह से चर्च और स्कूल के मैदान को खाली करने का नोटिस भेजा है जिसुजा ने बताया कि जमीन के चले जाने से करीब सत्रा सूब स्कूली बच्चों को एक मातर खेल का मैदान चला जाएगा आरोप है कि बिम्स्टोवर्ट प्रोजेक्ट के तहत ही नदी के चोड़ी करन करने के बजाए उसे गहरा करने और कच्रा निकालने का विकल्प है लेकिन बिम्सी जान बुच कर चोड़ी करन पर अड़ी हुई है उन्होंने बताया कि चर्च के पास नाले की चोड़ाई पहले ही 36 मिटर है इसे अब 37.5 मिटर चोड़ा करना है इससे तरह मरोल में भी एक चर्च की जमीन मिठी नदी के चोड़ी करन के दौरान बीमसी ने ले ली थी संसा ने करने घटना करते पर बताया कि मालोनी से सेंट एंथोनी चर्च की जमीन सड़के चोड़ी करन के बदले ली गई है जिसने ने कहा कि हमने इस समसा के बारे में राजनेता से लेकर अधिकारी तक सबसे संपर किया लेकिन किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया शनिवार के जैली मिस घटे के विरोध में काफी लोग सड़कों पर उतरेंगे इस्व में और रोड वाइडनिंग से ने इस मालूम नहीं है अधिक तो आल एडिया वजामशन के जो नोटिस आय थी है इस महिने के इस साल के जैनुवरी में आय थी और जो सेंट आंटिनी मालूम नहीं के 211 से उन लोग नोटिस भेज रहे हैं हम लोग उसके विरूध अब्जेक्शन भी रेस कर रहे है हमारा यही मुद्दा है कि आप सोच समझ के आपके जो प्रोग्राम है रोड वाइडनिंग का या नला वाइडनिंग का आप आपके एजिंसिस ने जो सजेइस्ट के आपको उसके पर आप ध्यान देते नहुए अंप्लाइंड जो वाइडनिंग के प्लाइन करते हो और गलत रिक्श से जो लोड वाइडनिंग का जो तुमारी स्तिती है ओ हम सोचते हैं कि गलत है वह हम अहारी जो जगड़ा उनके सा हमने हमारा formal request दाला है appointment का municipal commissioner से हमारी जो बात है वो हम chief minister सापको भी भेज हैं कि हमें appointment दे ताके हम आप से बात करें और हम एक्स्प्लेंन करें हमारी क्या दिख्कते हैं और क्या alternate plans हैं उनके agencies ने alternate plans suggest के हम तो plans suggest नहीं किये हैं उसके बारे में तो सोचो अभी जिस तरह से कहा कि प्रिस्ती समधाई के लोग ज़्यादा तर रास्ते पे नहीं आते हैं, एजिटेशन नहीं करते हैं, लेकिन हम यह मांगते हैं कि क्योंकि हम पीस लविंग है, तो हम पे ज़्यादा दबा होते रहता है, तो इसके लिए हमने यह सोच लिया इस तैम प रही है, जहां पे हम हमारी लोगों के बीच में हम यह मांगे हम रखेंगे, और उसके बाद एक मेमोरेंडम, गवर्मेंट को देंगे, चीफ मिनिस्टर को देंगे, सोनिया जी कुन देंगे, और ब्यम्सी कमिशनर को देंगे, कि यह बात है, हमारे मसले को आप ध्यान देना पुछिया पुछिया जरूर जरूर और मैनौरिटी है इस्जू तो हई है लेकिन हम क्रिस्चिन समुदाई के लोग एक ऐसे मैनौरिटी है जिनको हर कोई कि जरूर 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 जरू जरूष प्रंस लाकिए महाँ सब्नेटाई बोथ गर्वर्मेंट को और गेमसी को. बोथ गर्वर्मेंट को और गर्वर्मेंट को. बोथ गर्वर्मेंट को और गर्वर्मेंट को और गर्वर्मेंट को. तो फिर हम लोग ने ये दिया क्यों. तो अभी इन लोग दूसरे तरीके से पीछे के साइड से भी ले रहे हैं. जैसे कि ये केक है तो जिस तरीके से आप काटना चाहो वैसे काट के खा जाओ बाद में केक खा ली. और स्कूल के लिए जो जगा है अभी का जो ग्राउंड है वो ग्राउंड भी सत्रा सो स्टूडेंट को एक टाइम पर नहीं ले पाता. तो उसको और छोटा करो गया तो फिर बच्चे खेलेंगा काम में. काफी बात हो चुकी है. उन लोग आंसर कुछ नहीं देते हैं हम जो भी फैक्स उनके सामने रखते हैं अब तो डेप्यूटी कमिशनर तक बात हमने की है जो भी फैक्स देते हैं उन लोग बोलते हैं कि हम स्टडी करके आपको वापस आ जाएंगे और वापस सिर्फ एक आंसर आता है कि रिजेक्ट रिजन क्या है वो बताते हैं नहीं है काफी इंफरमेशन हमारे पास आई है उसके बलपुते पर ही हम यह जानते हैं कि यह जो कर रहे हैं वो अन्याएं जैसे हम लोग ने ब्रिम्स्टाट प्रोजेक्ट का डीटेल्स निकाला है जहां पर क्लियरली मेंचेंड है कि रोड ज बलते हैं ट्रेनिंग ट्रेनिंग का मतलब यह होता है कि रिवर का कोर्स चेंज करना होता है यह उसको डीपन करें अगर दोनों रीजन्स नहीं हो तो उसके बाद आप वाइडन कर सकते हैं यह हमारी जमीन है और उसाड़े 400 साल से यह जमीन हमारे नाम पर है बीम्सी लैंड चर्थ है और 110 यारोल स्कूल है